दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Chat with Surender Vats के नए एपिसोड में आप सबका स्वागत है। अब तक हम बहुत सारे सफल लोगों से जुड़े, ज़्यादातर लोग डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के बड़े-बड़े लीडर्स हमारे शो पे आए, लेकिन आज एक अलग तरह की पर्सनैलिटी, एक अलग तरह का व्यक्तित्व हमारे सामने है। इंदौर से हमारे बीच में पधारे हैं। पहले हम उनका एक वीडियो प्रोफाइल देखते हैं। और जैसा आपने देखा, आज हमारे मेहमान हैं AP Dubey साहब। दुबे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you sir, thank you very much.
आपने समय निकाला, इंदौर से स्पेशली आप आए। बहुत बड़ा आपका चैनल है सर, मैं बहुत फॉलो करता हूँ। तो सबसे पहले हमारे व्यूअर्स की तरफ से बहुत आभार।
थैंक यू सर, और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने के लिए, यहाँ पर अपने साथ बात करने का मौका देने के लिए।
थैंक यू सर। सबसे पहले सर हम आपकी बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे, क्योंकि आपने वीडियो तो बहुत दिए हैं हमें, लेकिन आपकी बैकग्राउंड के बारे में पर्सनली मुझे बहुत जिज्ञासा है जानने की।
आ, सर मैं मेरे पर्सनल बैकग्राउंड के बारे में बात करूँ तो I come from a very very humble family.
Sir.
मतलब मेरे पिताजी जो हैं वो सिर्फ दूसरी तक पढ़ाई किए थे, वो सिर्फ अपना नाम लिख पाते थे हिंदी में। मेरी माताजी बिल्कुल भी पढ़ी नहीं थी। और मैं जब पढ़ना चाहता भी था तो पिताजी कहते थे कि बेटा मैं पढ़ा नहीं सकता हूँ क्योंकि मुझे खुद नहीं आता, तो जो पढ़ना चाहता है वो पढ़ और मैं तेरे साथ खड़ा हूँ। तो ये एक बहुत बड़ा मोटिवेशन था जो मुझे आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करता था। पर कुछ ऐसे हालात बने कि मुझे मजबूरी में बचपन से ही काम करना पड़ा।
सर।
तो पहले मैंने जो कुर्सियों की ये जो टेबल होती थी, जो कुर्सियाँ होती थी पहले जिसमें रस्सी से बुनाई होती थी।
हम्म। राइट राइट, वो तारों की तार तारों से टेबल भी बनती थी।
जी जी, तो मैंने उनको बुनाई किया करता था। उसको एक पटिए के लिए मुझे ढाई रुपये मिला करते थे और मैं दिन में करीब आठ से दस पटिए बुना करता था ताकि घर में जो है पैसे की कमी ना हो।
अच्छा। पढ़ते समय की बात है ये?
जी, मैं ये मैं बात कर रहा हूँ तब जब मैं शायद फोर्थ या फिफ्थ में था, क्योंकि मेरे पिताजी की तब अचानक से तबीयत ख़राब हो गई थी और घर में पैसे की कमी थी।
अच्छा, ओके। हम्म हम्म।
ये मैं घर का बड़ा था, घर में मुझसे छोटा मेरा भाई था जो कि डेढ़ दो साल का था।
राइट। हम्म।
तो मुझे तब से ही धीरे धीरे काम करना शुरू करना पड़ा था। तो उस वक्त उन कुर्सियों को बिना करता था। फिर उसके बाद में मैंने मेडिकल शॉप पर काम करना शुरू किया, करीब वहाँ पर आठ से नौ साल काम किया।
हम्म।
और फिर उस बीच में कुछ ऐसा हुआ कि मेडिकल शॉप पर मुझे अपनी ग्रोथ कुछ भी नहीं दिख रही थी और वहाँ पर जो भी इनकम हो रही थी वो सिर्फ ऐसे हो रही थी कि धोखा दो और फिर इनकम करो, जो कि मेरे नेचर में नहीं था।
राइट।
तो मुझे वो भी छोड़ना पड़ा, मैंने उस काम को छोड़ा। और फिर मुझे पापा की तबीयत फिर से ख़राब हो गई, तो फिर मुझे कोई और काम करना पड़ा।
हम्म।
अपनी पढ़ाई के लिए भी जो है मुझे गैप लेना पड़ा। तो फिर वहाँ से छोड़ने के बाद में मैंने एक काम करना शुरू किया एक आईटी कंपनी में, एज एन ऑफिस बॉय शुरू किया मैंने काम करना।
अच्छा।
और जिस दिन मैं पहली बार वहाँ पर गया तो पहली बार ही मुझे ये लगा कि यार मैं इस काम के लिए नहीं बना हूँ, ये काम मेरे लिए नहीं है। But I had no other option, मेरे पास में कोई ऑप्शन था ही नहीं।
हम्म।
तो मुझे ये लगा कि यार मैं अगर ये नहीं करूँगा तो कहीं और नौकरी भी मिल नहीं रही, पढ़ा लिखा ज़्यादा हूँ नहीं, बारहवीं तक पढ़ाई करी है बस, तो आगे करूँगा क्या और घर चलाना है, घर में रोटी खिलानी है परिवार को, तो उसके लिए क्या करूँ।
राइट। हम्म। राइट। हम्म।
तो मैंने फिर वो काम करना शुरू किया, लेकिन अपने आप को ये प्रॉमिस भी कर दिया था कि यार ये काम मैं ज़्यादा दिन नहीं करूँगा।
हम्म।
किस्मत अच्छी थी मेरी कि वहाँ पर कुछ ऐसे लोग मिले जो मुझे सिखाने वाले मिल गए, तो उन्होंने मुझे वहीं पर हार्डवेयर सिखाना शुरू किया।
हम्म।
फिर मेरी किस्मत ये भी बहुत अच्छी थी कि वहाँ पर इंटरनेट था, जबकि मैं 2003 की बात कर रहा हूँ, 2003 में इंटरनेट के बारे में लोग जानते नहीं थे।
अच्छा। हम्म राइट।
तो इंटरनेट था, गूगल था, तो मैंने उससे सीख सीख करके नेटवर्क मार्क नेटवर्किंग सीखी, जो कि नेटवर्क मार्केटिंग से अलग है, नेटवर्किंग नेटवर्किंग यानी कि हार्डवेयर नेटवर्किंग।
हम्म। राइट।
तो उसको मैंने खुद ही सीखना शुरू किया।
राइट राइट हम्म।
और करीब 11 महीने के बाद में हमारी कंपनी के सीईओ आए, मेरे पास में आए, मुझे कॉन्फ्रेंस रूम में लेकर के गए और मुझसे बोले, एपी हम ये चाहते हैं कि तुम ये काम ना करो, ये ऑफिस बॉय वाला काम तुम्हारे लायक नहीं है, तुम ऑफिस का नेटवर्क संभालो।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो वहाँ से फिर तेरह लोगों की कंपनी में मैंने ज्वाइन किया था।
हम्म।
उसको धीरे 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 करते हुए मैंने करीब उसमें शुरू किया तो सात सौ लोग हो गए थे जब तक मैंने वहाँ पर काम किया था और नेटवर्क टीम को मैं लीड किया करता था।
Wonderful, that's good, wonderful, that's great, wonderful sir. मतलब आपकी कोई बैकग्राउंड नहीं थी हार्डवेयर की, एजुकेशन बारहवीं तक रही और आपने सीख सीख के आप उस मुकाम तक पहुँचे।
जी जी जी,
That's great. आपका यूट्यूब चैनल है सर Success & Happiness. पहले तो बधाई, आपने रिसेंटली अभी वन मिलियन सब्सक्राइबर्स पूरे किए हैं, तो बड़ा कीर्तिमान है ये।
thank you very much sir.
और बहुत सारी वीडियोस आपकी हैं और जो आपका नाम है Success & Happiness, तो ये अलग सा नाम है, ये कैसे नामांकन हुआ
सर एक्चुअली मैं अपनी लाइफ में बहुत पहले से ही एक किताब लिखना चाहता था और मैंने फिर पिछले तीन सालों के पहले, ये तीन साल पहले ये चैनल मैंने शुरू किया था और करीब चार साल पहले मैंने अपनी किताब के लिए तैयारी शुरू करी।
सर? हम्म।
तो मैंने बहुत सारे लोगों से बात करी, और सैकड़ों हज़ारों लोगों से बात करी, जहाँ पर भी कोई मिल जाता था तो मैं उससे ऐसे ही कभी कभी तो ट्रैफिक सिग्नल पर कि भाई साहब आप आपकी लाइफ में चाहते क्या हो?
अच्छा, ऐसे ही पूछने लग जाते हैं।
हाँ, मुझे बात करने से किसी से डर नहीं लगता।
हम्म। हम्म।
और तो मैंने ऐसे किसी से भी पूछ लेता था, मंदिर में मिले, भाई साहब आप अपनी लाइफ से क्या चाहते हो?
हम्म हम्म।
सड़क पर मिल गए चलते हुए, भाई साहब आप अपनी लाइफ से चाहते क्या हो?
हम्म।
तो बहुत सारी बातें होती थी और लोग जो है अक्सर कहते थे कि हमें पैसा चाहिए, परफेक्ट लाइफ पार्टनर चाहिए, खुशियाँ चाहिए, या बहुत सारी बातें आती थी।
हम्म।
घूम फिर करके कोई बड़ा घर चाहता था, कोई बड़ी गाड़ी चाहता था, कोई बहुत सारे पैसे चाहता था। और फिर उनसे मैं जब पूछता था कि ये क्या चाहिए वाली बात के बाद में मैं पूछता था क्यों चाहिए, तो अधिकतर लोगों के जवाब दो होते थे।
हम्म। हम्म।
पहले ये कहते थे कि हमें सफलता चाहिए, सक्सेस चाहिए, और दूसरे लोग ये कहते थे कि हमें खुशियाँ चाहिए।
हम्म। राइट।
और घूम फिर करके जब मैंने इस बात को नोटिस किया तो पता चला कि यार पूरी ज़िंदगी सिर्फ SuccessandHappiness के लिए ही है।
हम्म। राइट।
इंसान का बेसिक नेचर जो है वो यही है कि हमें सफलता मिले, हमें खुशियाँ मिलें।
हम्म। राइट।
और ईश्वर की कृपा है कि मैं तब तक जो है अपनी लाइफ में सफलता और खुशियाँ हासिल कर चुका था।
हम्म।
तो फिर मैंने यही सोचा कि यार जो मैंने अपनी लाइफ से सीखा है, लाइफ ने जितने धक्के मारे हैं, जितने थपेड़े दिए हैं, तो उन सभी को लाइफ के experiences को लोगों के साथ में शेयर करते हुए अपना एक्सपीरियंस उनको बताऊं और उनको भी SuccessandHappiness पाने में मदद करूं।
हम्म।
तो इस तरीके से SuccessandHappiness चैनल की शुरुआत हुई
That's great, that's great. पुस्तक आपकी वो पब्लिश हो चुकी है?
थी। नहीं सर, बस आने वाली है, पब्लिशर के पास में है।
अच्छा, तो कब तक आने की संभावना है?
आ, सर होपफुली अगले महीने जो है लॉन्च हो जाएगी वो।
चलिए, जैसे ही आएगी हम आपकी पुस्तक का लिंक जो है हमारे डिस्क्रिप्शन में डालेंगे ताकि लोग भी सक्सेस और हैप्पीनेस अपनी ज़िंदगी में प्राप्त कर सकें, आपसे अनुभव, आपके अनुभव का लाभ उठा सकें।
Thank you sir, thank you very much.
Thank you sir. आपने सर हर चीज़ पे वीडियो बनाई है, लेकिन आप डायरेक्ट सेलिंग वालों से बड़े नाराज़ रहते हैं।
सर मैं डायरेक्ट सेलिंग वालों से नाराज़ नहीं हूँ, मैं डायरेक्ट सेलिंग के धोखे से नाराज़ हूँ।
अच्छा।
सर प्रॉब्लम ये होती है कि ऐसा नहीं है कि मैं कभी डायरेक्ट सेलिंग की किसी मीटिंग में गया नहीं हूँ या आ, मैं बिना वजह ही इस तरीके से नाराज़गी लेकर के बैठा हुआ हूँ।
हम्म।
2003 की बात है शायद, तब मैंने इन्फोबीन ज्वाइन किया था, तब मैंने मेरी कंपनी ज्वाइन की थी और उस कंपनी को उन्होंने पाँच साल पहले चालू किया था।
सर। हम्म।
तो अब जब मैं पहली बार नेटवर्क मार्केटिंग की मीटिंग में गया तो वहाँ पर पहला उनका ये था, हम आपको छः महीने में करोड़पति बना देंगे, साल भर में आप अरबपति बन जाओगे।
हम्म।
एंड मेरा रिएक्शन ये था कि उसके थोड़े दिन पहले ही मैंने बिल गेट्स साहब के बारे में पढ़ा था कि उनको मिलेनियर बनने में तीन साल लग गए।
हम्म।
तो मैं सोच रहा था कि यार उनको तीन साल लग गए, आप मेरे को छः महीने में करोड़पति कैसे बना दोगे।
हम्म।
फिर मैंने अपने बॉस जो थे उन लोगों से बात करी कि सर आपको कितना टाइम लगा? बोले अभी भी हम करोड़पति बनने की तैयारी में हैं, मिलेनियर अभी टाइम लगेगा पर बन जाएंगे ये पक्का है।
हम्म। बने नहीं, राइट। हम्म।
मैंने कहा ठीक है। और मुझे लगा कि हो सकता है यार पहली बार मैंने नेटवर्क मार्केटिंग की मीटिंग को अटेंड किया था, हो सकता है मैंने यार इसमें कोई ऐसा काम हो जो दो नंबर के तरीके से आता हो।
हम्म।
तो और जैसा मैंने आपको बताया, मैं पहले से ही मुंहफट टाइप का इंसान था कि जा कर के बात कर लूँगा, कोई डरने की बात नहीं है।
राइट।
तो हमारे एरिया में एक नेताजी थे जो कि पहले बाहुबली हुआ करते थे।
हम्म। हम्म।
मैंने उनके पास में जा कर के पहले उनसे बड़ी रिक्वेस्ट करी कि सर आपसे अकेले में सवाल करना है।
हम्म।
पहले तो मना किया उन्होंने, पर हाथ जोड़े मैंने, सर मान लो मान लो।
हम्म।
बाद में उनसे जब हुआ तो पहले मैंने उनसे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगी, सर गलती करने वाला हूँ, माफ़ कर दीजिएगा।
हम्म।
उनको बड़ी उत्सुकता हुई कि क्या बात है।
हम्म।
फिर मैंने उनसे पूछा कि सर, उन्होंने कहा हाँ माफ़ कर दूंगा, चिंता मत कर। और उनकी अच्छी बात यह है, नाम नहीं ले पाऊँगा, लेकिन उनकी अच्छी बात यह थी कि वो बच्चों के लिए बहुत करते थे।
हम्म। अच्छा।
और अपने जवानी के दिनों में, शुरुआती दिनों में उन्होंने कुछ गलत काम किए थे जो कि नैतिक रूप से, कानूनी रूप से गलत हो सकते हैं।
हम्म।
तो मैंने उनसे कहा कि सर अगर कोई दो नंबर का काम करके भी करोड़पति बनना चाहता है तो क्या छः महीने में बन सकता है?
हम्म। अच्छा।
हाँ, मैंने डायरेक्टली उनसे ये सवाल किया। तो पहले उन्होंने मेरी तरफ देखा और बोले तू ये काम करने वाला तो नहीं है?
हम्म। हम्म।
मैंने कहा नहीं नहीं। बोले बहुत अच्छी बात है, करना भी मत, तेरे में बहुत पोटेंशियल है।
हम्म।
फिर बोले कोई भी काम करेगा छः महीने में कोई काम तुझे करोड़पति नहीं बना सकता, अरबपति नहीं बना सकता।
हम्म। हम्म।
तुझे हर काम के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, हर काम के लिए वक्त देना पड़ेगा।
राइट। हम्म।
अगर तू वक्त नहीं दे रहा है, काम करने के लिए मेहनत करने को तैयार नहीं है, तो तू ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा।
हम्म।
और नेटवर्क मार्केटिंग की जितनी मीटिंग्स मैंने अटेंड करी, किसी में भी इसने ये नहीं कहा, किसी ने ये नहीं कहा कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको अपने आप को रगड़ना पड़ेगा, आपको अपने आप को वक्त देना पड़ेगा।
हम्म।
सबका ये रिएक्शन होता था छः महीने में, साल भर में, अठारह महीने में आप करोड़पति अरबपति बन जाओगे।
हम्म। हम्म।
तो मैं उस धोखे के, उस झूठ के खिलाफ हूँ, मुझे उससे शिकायत है।
आपका पहला जो अनुभव था वो अच्छा नहीं रहा?
नहीं सर, सिर्फ पहला नहीं, इनफैक्ट मैं अभी थोड़े दिन पहले भी एक जगह पर गया था।
अच्छा।
हाँ, मेरे एक पड़ोसी हैं, वो लेकर के गए थे मुझे, और वो पर्टिकुलरली उनकी मीटिंग्स होती हैं दुबई में, पिछले साल शायद मलेशिया में हुई थी।
हम्म। हम्म।
मुझे लेकर के भी जाने की बात करते हैं और उसी तरीके के और भी लोगों से मेरी मुलाकात हुई। सब जगह पर यही होता है कि आप तो करोड़पति बन जाओगे, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब जब कुछ करेंगे नहीं तो आप बनेंगे कैसे?
पैसा कहाँ से आएगा?
हाँ, आप खुद ही आप नेटवर्क मार्केटिंग से हैं, आप कभी ये नहीं कहेंगे कि बिना करे आपको जो है पैसा मिल जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो मुझे उन लोगों से शिकायत है, मुझे नेटवर्क मार्केटिंग से शिकायत नहीं है, नेटवर्क मार्केटिंग के एक्सपर्ट से शिकायत नहीं है।
हम्म। राइट।
मैं आप सबका बहुत सम्मान करता हूँ, लेकिन मुझे उस झूठ से, उस धोखे से शिकायत है।
सर, आपका जो अनुभव है सर, उसमें एक बड़ा संदेश है हर डायरेक्ट सेलर के लिए और स्पेशली लीडर्स के लिए कि अगर हम इस इंडस्ट्री को हवाबाजी में करेंगे, कुछ ऐसी अनरियलिस्टिक बातें करेंगे कि कुछ करना नहीं पड़ेगा, तो फिर दुबे जी का जिस प्रकार का एक एक इन्होंने इंडस्ट्री का एक अलग रूप देखा, इनको एक ये लगा कि इंडस्ट्री इसी प्रकार की है और शायद ये इसी प्रकार की बात करने वाले लोगों की इंडस्ट्री है। तो बीइंग ए लीडर और बीइंग ए डायरेक्ट सेलर, ये हमें देखना है कि जब भी हम बातचीत करें तो वो बातचीत तथ्यों पे आधारित हो, वो फैक्ट्स पे आधारित हो। हो सकता है कि कोई आदमी छः महीने में डायरेक्ट सेलिंग में करोड़पति बन जाए, लेकिन ऐसे शायद अपवाद ही होंगे, ज़्यादा नहीं होता है। सो, आपने एक बड़ी अच्छी शिक्षा दी सर हम सब लोगों को। Thank you very much. आपने सर अलग अलग कम्युनिटी पे वीडियोस बनाए हैं। मैंने आपके वीडियो देखे, एक सिंधी कैसे कामयाब होता है, क्यों कामयाब है, गुजराती, मारवाड़ी, सिख, बनिया, सब लोगों पे आपने वीडियो बनाई है और बनाई तो आपने उन पे अध्ययन भी किया होगा। तो बस हम उसमें मलाई मलाई निकालना चाहते हैं कि कामयाबी के लिए क्या करना चाहिए।
आ, सर सबसे पहली बात तो ये है कि आपको पैसे को बहुत वैल्यू देनी होगी।
अच्छा।
आप हमें ये कहा जाता है कि यार पैसा ज़रूरी नहीं है, लाइफ में सिर्फ खुशियाँ ज़रूरी हैं, या फिर ये कहा जाता है कि आप अपने प्रोडक्ट पे ध्यान दो, पैसे पे ध्यान मत दो, आप सिर्फ क्वालिटी पे ध्यान दो, पैसे पे ध्यान मत दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सबसे बड़ा झूठ है सर।
राइट।
बिना पैसे के आप दुनिया में कोई काम नहीं कर सकते। तो अगर आपको ये चाहिए कि सफलता मिले, अगर आपको खुशियाँ मिले, तो पैसे पर आपको ध्यान देना ही पड़ेगा।
हम्म। राइट, पैसे का कनेक्शन है खुशियों से और सफलता से।
और ये सिर्फ यहीं पर मैं नहीं कह रहा हूँ, आप किसी भी धर्म को उठा करके देख लीजिए, किसी भी धर्म ग्रंथ का अध्ययन कर लीजिए, सब में कहा गया है कि बिना पैसे के आप अपनी लाइफ को नहीं जी सकते।
हम्म। सर। हम्म। राइट।
ये जीवन का बेसिक नेसेसिटी है।
हम्म।
तो पैसे के लिए, और सारी कम्युनिटी, जो कम्युनिटी जिस बात को समझती हैं वो पैसे को बहुत वैल्यू देती हैं।
हम्म। राइट।
दूसरी बात यह है सारी कम्युनिटीज़ में कि रूट से जुड़ी रहती हैं।
हम्म।
जो रूट से जुड़े होते हैं उनके फ्रूट्स बहुत अच्छे होते हैं।
अच्छा। हम्म। वंडरफुल।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है सर। आप किसी भी कम्युनिटी को देख लीजिए, ऐसा नहीं है कि सारे सिंधी, सारे पंजाबी, सारे गुजराती बहुत अच्छे अमीर हो जाते हैं, लेकिन रूट्स की बात कर रहे हैं हम।
हम्म। हम्म।
सिंधियों के बिजनेस करने का एक तरीका होता है, अगर वो अपने बिजनेस करने के तरीके से जुड़े हुए हैं तो वो सफल हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। Right right right.
सिंधियों के बारे में सर लोगों को ये लगता है कि यार बिजनेस जो है उनको बहुत अच्छा नहीं आता है या वो धोखा दे करके काम करते हैं, लेकिन सिंधी सबसे ज़्यादा कंपटीशन वाले एरिया में काम करते हैं सर।
हम्म। अच्छा।
वो कंपटीशन से नहीं डरते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि यार अगर सौ लोग कमा रहे हैं तो एक सौ एक लोग भी कमा सकते हैं, तो कंपटीशन से वो नहीं डरते हैं।
हम्म हम्म राइट अच्छा।
और अगर आप नेटवर्क मार्केटिंग की बात करें सर, मैं उसको एंडोर्स नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपके यहाँ पर भी ये कहा जाता होगा सर कि हज़ारों कंपनीज हैं, तो हज़ारों कंपनीज अगर लोग कमा रहे हैं तो एक कंपनी और भी कमा सकती है, उन हज़ारों लोगों में एक बंदा और भी कमा सकता है।
हम्म। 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 राइट। राइट।
तो ये दूसरी बात है कि कंपटीशन से नहीं डरते हैं, अपने रूट से जुड़े रहते हैं, पैसे को बहुत वैल्यू देते हैं। और एक चीज़ और भी है सर कि सारी कम्युनिटीज़ सिर्फ लेने में यकीन नहीं रखती, देने में भी यकीन रखती हैं।
सर। हम्म। अच्छा, एक भावना होती है कि हमने रिवर्ट भी करना है।
और जब तक ये देने की भावना नहीं होगी तब तक आपको सुख नहीं मिल सकता, आपको खुशियाँ नहीं मिल सकती।
हम्म। हम्म।
देखिए मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल बताता हूँ सर।
हम्म।
अगर आपके घर में मान लीजिए कि बारह रोटियाँ बनी हैं, चार रोटी आप खाते हैं, चार रोटी आपकी वाइफ खाती हैं, और बाहर से कोई आ गया और उसने कहा मुझे भूख लगी है, तो आप ये नहीं बोलेंगे, उसने आपसे पैसे नहीं मांगे, उसने कहा मेरे को चार रोटी और नमक दे दो, मैं तो खा लूँगा और पेट भर के चले जाऊँगा।
राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आपके दिमाग में ये नहीं आएगा कि यार मैं इसको चार रोटी दे दूंगा तो मैं भूखा रह जाऊँगा।
हम्म। Right right.
आपके दिमाग में सुकून बना रहेगा।
हम्म।
लेकिन अगर आपके घर में सिर्फ आठ रोटियां बनी हैं और उसने चार रोटी मांगी तो आपके दिमाग में आएगा या तो मैं भूखा रह जाऊंगा या मेरी बीवी भूखी रह जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपके दिमाग में आप दे भी देंगे तब भी आपको वो सुकून नहीं मिलेगा।
हम्म। राइट। राइट।
तो ये जो जब हम देते हैं तो हमको सुकून आता है।
हाँ।
यही वजह है कि क्रिश्चियनिटी में कहा गया है कि आपको दस दसवां हिस्सा देना चाहिए अपना।
राइट राइट हम्म।
आ, आ, आपको जो है सिख धर्म में कहा गया है, इस्लाम में भी कहा गया है कि जब आपके पास में पर्याप्त रहे, जब आपके पास में है तो उसका एक हिस्सा आप दान करिए।
हम्म। Right
हमारे गरुड़ पुराण है या शायद विष्णु विष्णु पुराण है, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा, उसमें भी कहा गया है कि आपको छः हिस्से करना चाहिए जिसमें एक हिस्सा दान करना चाहिए।
sir
तो ये लगभग हर धर्म हर कम्युनिटी में है कि आपको दान करना चाहिए।
wonderful
और ये भी है कि एक चीज़ और जो है वो ये है कि अपनों की मदद करनी चाहिए।
hmm.
एक कम्युनिटी को जब आप साथ में लेकर के चलें तो एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, एक दूसरे को साथ देना चाहिए, ताकि आप सभी एक दूसरे के साथ में ग्रोथ कर सकें।
Wonderful that's good. और धर्म के साथ में आज अगर हम बिजनेस में भी देखें सर, जो दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, चाहे आप बिल गेट्स को देख लीजिए, आप वारेन बफे को देख लीजिए, आप नारायण मूर्ति को देख लीजिए, रतन टाटा को देख लीजिए, तो सब लोग सोसाइटी के लिए करते हैं और बहुत अच्छा करते हैं।
डेफिनेटली सर। और यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि लोग कहते हैं कि अमीर लोग दूसरों की मदद नहीं करते, जबकि सच ये है कि जिनके पास पैसा होता है वही गरीब लोगों की मदद कर पाते हैं।
हम्म। राइट जो
मैं खुद का एक एग्जांपल देता हूँ सर आपको।
सर।
अभी होता यह है कि कई बार हम लोग बाहर जा रहे हैं, मेरी बेटी और वाइफ के साथ मैं घूमने गया हूँ, खाने पीने गए, और वहाँ पर कोई आकर के कहता है कि मुझे भूख लगी खाने के लिए दे दो।
हम्म।
तो कभी ये नहीं होता कि मेरी जेब से पैसे ना निकले हों, मैं खुद नहीं देता हूँ, मैं मेरी बेटी को उठा करके पैसे देता हूँ, जाओ दे दो या जाओ उनको खिला दो।
हम्म।
लेकिन आज से छः साल पहले, सात साल पहले मैं नहीं कर पाता था, क्योंकि तब मेरे पास में नहीं है, तब मेरे अपने घर आने के ठिकाने नहीं है, मुझे ये नहीं पता कि मैं मेरी बीवी को बच्चे को खाना खिलाऊंगा कैसे।
राइट राइट
तो मैं जब उनको नहीं खिला सकता तो फिर आपको क्या खिलाऊंगा।
हम्म।
तो ये एक बहुत ज़रूरी बात है सर कि आपका पेट भरा होना चाहिए।
और पैसे का जो मैंने अनुभव किया सर, पैसे का शायद विज्ञान ये है कि जब आप उसके प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षित रहेंगे तो वो शायद आपसे दूर भागेगा, और जब आप थोड़ा सा थोड़ा सा बड़ा सोचेंगे तो शायद पैसा बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास में आने लग जाएगा। सो गिविंग का जो प्रिंसिपल है शायद इसलिए भी काम करता है कि जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं वो देते हैं, दान करते हैं, और मालूम चलता है कि जब टॉप टेन की या टॉप हंड्रेड की लिस्ट आती है तो जो सबसे ज़्यादा देने वाले लोग हैं वही उस लिस्ट में भी हैं।
आज सर मेरा इस जगह पे थोड़ा सा अलग ओपिनियन है। मैं ये मानता हूँ कि आपको खूब पैसे के पीछे भागना चाहिए, आपको जितना ज़्यादा कमा सकते हैं वो कमाइए।
राइट।
ये पारसी कम्युनिटी कहती है कि खूब कमाओ, खूब कमाओ, खूब कमाओ और खूब मदद करो।
हम्म। हम्म राइट।
तो अगर हम पैसे के पीछे भागेंगे नहीं सर, इस जगह पे इसका एरन अनअकॉर्ड कहते हैं शायद कि if you don't love, if you will say your wife you are important to me but I don't love you, I love you but you are not important to me.
हम्म। hmm.
मैं तुमसे प्यार तो करता हूँ लेकिन तुम मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं हो।
हम्म। राइट।
तो क्या आपकी वाइफ आपके पास में रुकेगी?
नहीं रुकेगी।
वो तुरंत चली जाएगी।
हम्म।
यही चीज़ पैसे के लिए भी है। तो हम ये कभी किसी को कहें कि पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं कभी किसी को नहीं सिखाता।
हम्म।
मैं मेरी बेटी को, मेरे घर में जो बच्चे हैं उन सबको ये कहता हूँ कि पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार कहते रहो।
हम्म।
क्योंकि जब तुम कहोगे पैसा इंपॉर्टेंट है तब पैसा तुमको इंपॉर्टेंट देगा।
<laughs> Right, right.
तो मैं ये नहीं कहूँगा कि हाँ पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है या पैसे के पीछे नहीं भागना चाहिए।
Hmm.
पैसे के पीछे भागो और उसका एक बड़ा हिस्सा निकाल करके लोगों की मदद भी करो।
That's great, wonderful sir. आपने चाणक्य के ऊपर में वीडियो बनाया और आज भी हम लोग 21वीं शताब्दी में हैं, लेकिन चाणक्य को लोग आज भी नहीं भूलते हैं। जब कोई अच्छा काम करता है तो बोलते हैं कि ये चाणक्य की तरह काम कर रहा है। तो चाणक्य से आज के युग में हम क्या सीख सकते हैं?
सर बहुत सारी बातें हैं सीखने के लिए, लेकिन जो मैं तीन बातें जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, पर्सनल ओपिनियन है, उसमें पहली बात तो पैसे की है।
हम्म। राइट।
चाणक्य बार बार कहते हैं कि अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप ज़िंदगी में किसी काम के नहीं, आपको लोग अपने घर वाले भी नहीं पूछेंगे।
हम्म। हम्म।
And I have this personal experience कि कई बार ऐसा होता था जब मेरे पास में पैसे नहीं होते थे या एक काफ़ी लंबा वक्त देखा मैंने, तो कोई मेरा फ़ोन नहीं उठाता था।
हम्म। अच्छा।
हाँ, मेरे अच्छे दोस्त जो हुआ करते थे, जो कहते थे कि मेरे अच्छे दोस्त हैं, वो फ़ोन नहीं उठाते थे। उनको लगता था कि यार मैं पैसे ना मांग लूँ। और मैं कभी किसी से पैसे मांगने के लिए मैंने फ़ोन नहीं किया, सिर्फ इतना इंटेंशन होता था कि यार मैं अकेला हूँ, थोड़ा साथ में कोई खड़ा रहे, पर कोई आपके साथ खड़ा नहीं होता सर।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो पैसे को वैल्यू बहुत देना ज़रूरी है और पैसे को बचाना ज़रूरी है। चाणक्य बार बार कहते थे कि बुरा वक्त कभी भी आ सकता है और पैसे को बचाओ।
हम्म। राइट।
दूसरी बात चाणक्य ये भी कहा करते थे कि अपने राज किसी को नहीं बताना। अब यहाँ पर राज वाली बात सिर्फ मैं ये कहना चाहूँगा, राज और नॉलेज, सीक्रेट एंड नॉलेज, वो दोनों अलग अलग बातें हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। सर।
कई बार क्या होता है कि लोग ये कहते हैं कि ये पर्टिकुलर नॉलेज है जिसकी वजह से हमें ग्रोथ मिली है, और उसको वो राज समझ लेते हैं।
हम्म। Okay, okay.
राज ऐसी बात जिसकी वजह से, जिसके पता चलने से आपका नुकसान हो सकता है।
कोई दूसरे को मालूम चल जाएगा बात।
हाँ, दूसरे को पता चल गया तो आपका नुकसान हो सकता है।
हम्म।
एक ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं जो शायद रिलेट ना कर पाए।
सर।
मान लीजिए किसी का कोई अफेयर चल रहा है, अब वो बंदा अगर अपने इस अफेयर के बारे में किसी और को बता देता है और फिर उसकी वजह से जो नुकसान होते हैं वो बहुत ज़्यादा नुकसान रहेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अब अगर कोई ये कहे कि यार मुझे भी इस तरीके से जो है अपनी लाइफ में ज़्यादा महिलाओं से ज़्यादा पुरुषों से संबंध रखने हैं, उसका कैसे करना है, तो ठीक है ऐसे चार काम कर लो, ये हो जाएगा।
हम्म।
वो एक नॉलेज है, एक सीक्रेट है।
राइट।
तो अपने सीक्रेट कभी किसी को नहीं बताना।
हम्म।
और तीसरी बात यह है कि हमेशा सीखते रहना है और जितना हो सके दूसरों से सीखो, दूसरों की गलतियों से सीखो, अपनी गलती से नहीं।
अच्छा।
क्योंकि अपनी गलती करके हम सीखते रहेंगे तो ज़िंदगी हमेशा कम पड़ जानी है।
हम्म। हम्म।
तो ये तीन चीज़ें हैं जो आज की तारीख में भी प्रैक्टिकल हैं।
Right, that's great, wonderful. बहुत संक्षेप में और बहुत अच्छे से आपने बताया sir, thank you very much. पैसे के ऊपर में आपने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं और मैं व्यूअर से कहूँगा ज़्यादा सीखना है पैसा कमाना और बचाना तो आप सीख सकते हैं SuccessandHappiness पे जाके।
हमारी इंडस्ट्री में भी क्या है सर कि लोग बहुत पैसा कमाते हैं, लेकिन वो जितना कमाते हैं उससे ज़्यादा खर्च कर देते हैं। कुछ लोग सोप करते हैं बहुत ज़्यादा। तो पैसे का बचाना कितना इम्पोर्टेंट है और इम्पोर्टेंट है तो कैसे बचाएं?
सर देखो, पैसे का बचाना कितना इंपॉर्टेंट है, इसके लिए तो मैं सबको एक बहुत सिंपल सी बात कहता हूँ। अगर आपको लगता है ना कि पैसा ज़रूरी नहीं है, सिर्फ शो ऑफ ज़रूरी, बाकी चीज़ें ज़रूरी नहीं है, तीन महीने आप इस तरीके से बिहेव कर लीजिए कि आपके पास में फूटी कौड़ी नहीं है।
ओके। हम्म।
आप अपने आप समझ जाएंगे कि लोग आपके पैसे की वजह से आपको पूछ रहे थे, उसकी वजह से ही आपको जो है वैल्यू दी जा रही थी।
हम्म,
तो पैसे के लिए एक तो ये वैल्यू वो समझना ज़रूरी होगी।
हम्म।
दूसरी बात, चाणक्य भी कहा करते थे कि बुरे वक्त के लिए अपने पैसे बचा करके रखो।
ओके।
तीसरी बात यह है कि अगर अमीर होना है, मैं नहीं कहता हूँ, वॉरेन बफे कहते हैं कि अगर आपको अमीर होना है तो पैसे बचाना पड़ेंगे, अपनी इनकम से कम खर्च रखने पड़ेंगे।
हम्म। हम्म। राइट।
और मैं खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस कह सकता हूँ कि जब मैं अपनी इनकम के बराबर पैसे खर्च किया करता था तो एक वक्त ऐसा आया था कि नौकरी छोड़ने के बाद में मेरे पास में कुछ नहीं था।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद में मैंने अपने खर्चों को बहुत लिमिट कर लिया, अपनी इनकम को जितना ज़्यादा बढ़ा सकता था उतना ज़्यादा बढ़ाया। आज मैं बहुत कमाता हूँ, आज मैं फाइनेंशियली फ्री हूँ, लेकिन फिर भी मेरे खर्चे बहुत ज़्यादा नहीं हैं।
हम्म, राइट।
मैं बचाने में लगा रहता हूँ और शायद वही वजह है कि मैं खुश भी बहुत ज़्यादा हूँ।
तो जो आप सिखाते हैं उसको खुद भी इम्प्लीमेंट करते हैं अपने जीवन में?
सर एक्चुअली मैं वही सिखाता हूँ जो मैं अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर चुका होता हूँ।
Wonderful, that's great, beautiful.
मैंने तीन साल पहले जब इसको शुरू किया था तब मैं फाइनेंशियली फ्री हो चुका था सर।
Hmm.
जब मैंने इस चैनल को शुरू किया था तो मैं अपनी लाइफ में एक मुकाम पर पहुंच चुका था जिस पर मैं कह सकता था कि हाँ मैं आज सफल हूँ।
राइट राइट. Hmm.
मैं एक मुकाम पर पहुंच चुका था जहां पर मैं ये कह सकता था कि यार मैं हमेशा एक कांस्टेंट स्टेट ऑफ जॉय में था कि मुझे जो है ऐसा नहीं कि गुस्सा नहीं आता है, गुस्सा आता है, लेकिन शिकायत किसी चीज़ की नहीं रहती और मैं हमेशा खुश रहता हूँ, मज़े में रहता हूँ।
Right right. Hmm. Hmm that's great, wonderful sir. आप सफल हैं, फाइनेंशियली फ्री हैं, नाम है बड़ा। आप अपनी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट क्या मानते हैं कि उसके बाद में आपकी ज़िंदगी बदल गई?
सर मेरी ज़िंदगी का जो टर्निंग पॉइंट था वो पाँच रुपए की चॉकलेट थी।
अच्छा।
मैं आपको बताऊँ, हुआ ये था कि मेरी जॉब मुझे छोड़नी पड़ी थी और मैं सोच रहा था मैं खुद का बिजनेस करूँगा और मैं किसी स्पेसिफिक चीज़ में लगा था कि हाँ यही करूँगा, इसके अलावा कुछ नहीं करूँगा।
हम्म।
लेकिन इस वजह और मैंने पैसे कोई बचाए नहीं थे उसके पहले, तो मेरे पास में पैसे कुछ थे नहीं, खर्चे बढ़ते चले जा रहे थे।
राइट। हम्म।
बेटी थी, बीवी थी, घर की ईएमआई थी।
सर।
और एक दिन मेरी बेटी मेरे पास में आई, तीन साल की बेटी थी, तीन साढ़े तीन साल की बेटी थी।
हम्म।
उसने आकर के मुझसे बोला, पापा मुझे चॉकलेट चाहिए, पाँच रुपये वाली चॉकलेट उसने मांगी, डेयरी मिल्क मांगी।
हम्म।
कहा पापा मुझे चॉकलेट दिला दो।
मेरी जेब में पाँच रुपये नहीं कि मैं उसको चॉकलेट दिला सकूँ। I started crying, मुझे रोना आ गया, मैं रोने लगा।
अच्छा।
और मेरी बेटी मुझसे बोली, पापा मत रो आप, पापा मत रो, मैं आपसे कभी चॉकलेट नहीं मांगूंगी, आप प्लीज़ रो मत, मैंने कुछ गलत कर दिया तो I am sorry, I am sorry.
Hmm.
And वो मोमेंट था जब मुझे लगा कि यार दस साल की उम्र से काम कर रहा हूँ, आज इतनी उम्र हो चुकी है, लेकिन बेटी को पाँच रुपए की एक चॉकलेट नहीं दिला सकता, क्या ज़िंदगी मेरी। मैंने भगवान को कोसना शुरू कर दिया।
अच्छा।
भगवान को कोसना शुरू किया, पाँच मिनट के लिए भगवान को कोसा कि मैंने आपसे आज तक जो है कुछ मांगा नहीं, कोई शिकायत भी नहीं करी एक बार को छोड़ करके ज़िंदगी में, ज़िंदगी में एक बार भगवान से शिकायत करी है बस। तो ये कर क्या रहे हो, क्यों कर रहे हो? पर मेरी अपने आप से बात करने की बहुत ज़्यादा आदत है, मैं अपने आप से सबसे ज़्यादा बात करता हूँ। तो मैंने फिर थोड़ी देर बाद अपने आप से बात करना शुरू किया कि भगवान ने तेरे साथ गलत कुछ नहीं किया यार, जो तुझे मिला तेरी लाइफ में उतना बहुत ज़्यादा पढ़ने के बाद में भी लोगों को नहीं मिल पाता।
हम्म।
तूने एक बड़ी कंपनी में एक बड़े लीडर के तौर पे जो है काम किया, तूने ऑफिस बॉय के तौर पे शुरुआत करी, कितनी बड़ी पोजीशन पर पहुंचा, तुझे इतनी सैलरी मिला करती थी जितनी किसी को नहीं मिलती।
हम्म।
मतलब ये तेरी गलती है, भगवान की गलती नहीं है। फिर मैंने फाइनेंशियल विजडम के बारे में पढ़ना शुरू किया।
अच्छा।
तब मैंने फाइनेंशियल विजडम के बारे में पढ़ना शुरू किया और वहाँ से एक बात सीखी कि भाई पैसा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, पैसे को कमाने पे ध्यान दो। अगर लीगल तरीके से आ रहा है, नैतिक तरीके से आ रहा है, तो ये मत देखो कि क्या आप काम कर रहे हो।
हम्म।
उसके बाद जो काम मिले वो काम करते रहा, अठारह अठारह घंटे काम किया, पैसे बचाने में लगा रहा और वहाँ से धीरे से लाइफ चेंज हो गई सर।
That's great, wonderful. हमारी ज़िंदगी में जब ऐसे कुछ इमोशनल मोमेंट आते हैं सर, उनको अगर हम लोग अपनी पावर मान लें तो वो बड़ी ऊर्जा का काम करते हैं और फिर वो शायद आपको रुकने नहीं देते हैं। That's great sir, wonderful. हमने आपका इंटरव्यू डाला सर, प्रश्नों की झड़ी लग गई, कुछ क्वेश्चन हमने सेलेक्ट किए हैं व्यूअर्स की तरफ से, इजाज़त है?
जी जी बिल्कुल सर।
चैंपियन ग्रुप का प्रश्न है, आ, लेकिन ये नेटवर्क मार्केटिंग से रिलेटेड मुझे लग रहा है कि मैं छः साल से नेटवर्क मार्केटिंग में हूँ, लेकिन आज तक मैंने गोल जो भी सेट किया वह पूरा नहीं हो पाया। लोग कहते हैं कि तुम्हें गोल सेट करना नहीं आता, तो मैं कैसे गोल सेट करूं? कुछ सहायता कर सकते हैं?
यहाँ पर बात नेटवर्क मार्केटिंग की या किसी पर्टिकुलर डोमेन की नहीं होती। ये जो सवाल है ये सभी के लिए आता है कि गोल सेटिंग बहुत ज़्यादा आज सही तरीके से करनी पड़ेगी।
Right
अब इसका जो जवाब है वो बिल गेट्स साहब बहुत खूबसूरती से देते हैं कि लोग अपनी पावर को ओवर एस्टिमेट कर लेते हैं जब वो एक साल की बात करते हैं और अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं जब वो दस साल की बात करते हैं।
सर.
होता यह है कि लोग बहुत बड़े गोल सेट कर लेते हैं पहले ही कदम पर। ज़रूरी यह है कि वो सही गोल सेट करें, पहले छोटे छोटे गोल सेट करें, धीरे धीरे गोल सेट करें और फिर उसके बाद में वो अपने गोल्स को, अपने टारगेट्स को बड़ा करते रहें।
Okay, right right.
जब ये करेंगे, किसी भी फील्ड में करेंगे, जब अगर इनकी नेटवर्क मार्केटिंग की बात करें तो इनका सबसे पहला जो टारगेट होना चाहिए वो ये होना चाहिए, if I am not wrong, कि भाई एक बंदा कम से कम ऐसा होना चाहिए जो मैं जहाँ पर बोलूँ उस डायरेक्शन में काम करने के लिए तैयार हो जाए।
Hmm.
सौ को नहीं जाना है, हज़ार को नहीं जाना है, सिर्फ एक के पास जाना है।
Right right
जो एक ऐसा बंदा जो दिन रात जैसे बोलूँ वैसे काम करने के लिए तैयार रहे।
right right hmm
जब एक मिल जाए तो ऐसे दो और जोड़ो, धीरे धीरे यही चीज़ जब आप करेंगे और ईमानदारी से काम करना पड़ेगा तो वो गोल पूरे सेट हो जाएंगे, कंप्लीट भी होंगे।
That's great. Hmm. Right right. That's great sir. Kaushik Roy का प्रश्न है, बिजनेस लाइफ के साथ फैमिली लाइफ कैसे संभालें, बैलेंस कैसे बना के चलें?
नहीं होता।
अच्छा।
कोई भी ये कहे कि बिजनेस लाइफ के साथ आपकी पर्सनल लाइफ में बैलेंस हो सकती है, इनफैक्ट आपको लाइफ में बैलेंस के लिए भागना ही नहीं चाहिए।
अच्छा।
अगर आप लाइफ में बैलेंस के पीछे भाग रहे हैं तो आप नौकरी कर लीजिए, सवेरे नौ बजे दस बजे जाइए, शाम को पाँच बजे आ जाइए, फिर अपने घर पे जो है वाइफ के साथ में बच्चे के साथ में टाइम स्पेंड करिए, लेकिन ज़्यादा की उम्मीद मत करिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा चाहते हैं तो आपको ज़्यादा देना पड़ेगा।
हम्म। राइट राइट राइट. हम्म।
हम इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं लता मंगेशकर जी का।
हम्म।
नौ साल की उम्र में उन्होंने आइसक्रीम छोड़ी थी, आज तक आइसक्रीम नहीं खाई है।
हम्म, राइट राइट। वो देखता नहीं एक्चुअली, कोई दिखती नहीं वो चीज़।
तो बात यही है ना सर कि उन्होंने बैलेंस कहाँ करा, उन्होंने छोड़ दिया ना।
हम्म।
ऐसे बहुत सारी चीज़ें उन्होंने त्याग करी हैं। तो आप अगर सफल होना चाहते हैं बिजनेस में तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाइए, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाइए। एक बार आप फाइनेंशियली फ्री हो गए, एक बार आपने फ्रीडम को हासिल कर लिया, तो आपके पास में सबके लिए टाइम रहेगा।
हम्म। That's
आप जिस दिन आपकी बेटी, आपका बेटा, आपका परिवार आपसे कहेगा कि पापा अगले दस दिन हमको छुट्टी चाहिए, आपकी जेब में पैसे हैं तो ठीक है बेटा दस दिन काम की बंद, चलो घूम के आते हैं, आपका परिवार तब खुश रहेगा।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन ये तभी हो पाएगा जब आप खूब कमाएंगे।
That's great.
तो शुरुआत के पाँच साल आप भूल जाइए कि आपको बैलेंस की ज़रूरत है, आप बैलेंस कुछ कर पाएंगे। एक बार ये कर लिया तो सब हो जाएगा बैलेंस।
That's great. That's great. अंतिम प्रश्न है रमेश सिंह का, हमेशा हिम्मत कैसे बनाए रखें जब बार बार फेल हों तो?
जब बार बार फेल होते हैं तो सर बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर होती हैं। आपको सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि यार जो आपने किया है वो किस लिए किया है, उसका क्यों आपको पता होना चाहिए।
हम्म।
अगर आपके पास में आपका क्यों पता नहीं है तो आप हमेशा अपनी निराशा में ही डूबे रहेंगे। और दूसरी बात ये देखिए कि ग्रेटिट्यूड होना चाहिए आपको।
हम्म।
आप ये देखने की कोशिश करिए कि यार जो मैंने अब तक पाया है क्या वो पहले से बेहतर है या नहीं। अगर वो पहले से बेहतर है, आप उसको या तो निराशा में डूब सकते हैं या फिर ग्रेटिट्यूड कर सकते हैं कि हाँ मुझे ये मिला है, आप उसका शुक्र मना सकते हैं।
हम्म।
जब आप शुक्र मनाना सीखेंगे तो आपको असल में जॉय मिलना शुरू हो जाएगा, आप असल में आनंद में भरे रहेंगे।
हम्म।
और जब आप आनंद में रहेंगे, जॉय में रहेंगे, तो आप हमेशा मोटिवेटेड बने रहेंगे,
हम्म। Wonderful, that's great. मेरा पर्सनली इसमें बहुत बिलीव है सर, अगर आप एहसानमंद होने का एक नज़रिया बना लेते हैं जीवन में, लोगों की कमियों की बजाय उनकी अच्छाइयों पे फोकस रखते हैं और एहसानमंद रहते हैं, तो फिर आपकी ज़िंदगी में इतनी पॉजिटिविटी और इतनी एनर्जी रहेगी तो फिर शायद हिम्मत हम हारेंगे ही नहीं।
कभी नहीं हार सकते हैं सर।
That's great. हम अंतिम पड़ाव पे हैं sir, funny moment of your life.
Uh, sir funny moments ऐसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन एक मोमेंट है जिसने मुझे बहुत सिखाया भी है और वो काफ़ी फ़नी भी था, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी था।
सर.
जब हम ट्वेल्थ के बाद की बात है शायद, हाँ कॉलेज में था मैं, कॉलेज के पहले साल में, जो कि मैं पूरा नहीं कर पाया था।
हम्म।
तब होता यह था कि मैं घर पे नहीं रहता था, घर से बाहर रहा करता था और हम लोग शादियों में खाना खाने के लिए चले जाया करते थे बिना बुलाए।
अच्छा, सीरियसली?
सीरियसली।
जैसे हम फिल्मों में देखते हैं।
हाँ सीरियसली।
हम्म।
सात आठ दोस्तों का ग्रुप था, तो हम किसी भी शादी में चले जाते थे कि आज चलो यहाँ पर जाके खाना खाते हैं।
हम्म।
अब एक शादी में हम लोग गए और वहाँ पर नॉर्मली पत्तल होती थी, लेकिन उन्होंने प्लेट लगा रखी थी स्टील की, प्लेट थी, कप थे, कटोरियाँ थी, खाना भी बहुत अच्छा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन हम लोग बैठ गए और काफ़ी देर तक कोई खाना वहाँ पर लगा नहीं।
हम्म।
और सवाल आया कि यार हुआ क्या है, तो पता चला कि यार परोसदारी करने वाले लोग हैं ही नहीं, क्योंकि तब बफे नहीं था सर।
हम्म। हम्म। राइट राइट।
परोसदारी करने वाले लोग नहीं हैं, क्या करें। मेरे दोस्तों ने कहा चल चलते हैं। मैंने कहा देख खाया बहुत है, आज निकालने की बारी है।
<laughs> अच्छा।
अब उन्होंने कहा चलो ठीक है, क्योंकि मेरी बात कोई टालता नहीं था उस जगह पर।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा चलो शुरू हो जाओ। मैं जा कर के जहाँ पर खाना रखा हुआ था वहाँ पर खड़ा हो गया और एक एक दोस्त से तू ये उठा और उस जगह जा, तू ये उठा उस जगह पर जा, तू ये उठा उस जगह जा। सारे दोस्त ऑर्डर को फॉलो करने लग गए।
अच्छा।
अब हुआ ये कि मेरा एक और दोस्त था, वो कहता था लोग उंगली कटा करके शहीदों में नाम लिखाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग रहते हैं, जब आप वहाँ पर काम चल रहा है तो दूसरे लोग भी परोदारी करने आ जाते हैं।
हम्म। हम्म।
कई सीनियर्स भी आए जिनकी उम्र मुझसे बहुत ज़्यादा थी, मेरे पिताजी से ज़्यादा की उम्र के थे, और वो भी मेरा पूरा ऑर्डर जो मैं कह रहा हूँ वो वर्ड बाय वर्ड फॉलो कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मैं कह रहा हूँ आप छठी गली में जाइए तो वो छठी गली में जा रहे हैं उसको लेकर के।
अच्छा।
तो अब उस मौके पर मैंने ये सीखा कि यार लीडर कोई आपको बनाता नहीं है, लीडर आपको खुद बनना पड़ता है।
हम्म।
और जब आप कुछ सही काम करते हैं तो उसका आपको रिवॉर्ड भी बहुत पॉजिटिव मिलता है।
हम्म। राइट।
हम लोग नौ बजे, साढ़े आठ, नौ बजे के करीब हमने शुरू किया था ये काम करना और बारह बजे तक हम लगे रहे।
हम्म।
बारह बजे तक हम लगे रहे,
किसी ने पूछा नहीं भाई कौन हो, कहाँ से आए हो, क्या है?
तब तक किसी ने नहीं पूछा।
हम्म।
बारह बज गई, सारी पंगत ख़त्म हो गई।
हम्म।
अब मेरे दोस्त कह रहे हैं एपी अब निकल चल, यहाँ वाले जो है अभी पूछेंगे तो क्या जवाब देंगे।
हम्म।
मैंने बोला देख अब ख़त्म करके जाएंगे, उसके पहले नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तब तक लड़की के यहाँ बारात आने वाली थी, उसके पिताजी आ गए।
हम्म। हम्म।
वो सारा जो है उन्होंने स्वागत वगैरह कर लिया था, लड़की पूरे बारात खा के जा चुकी थी। और फिर उन्होंने मुझसे आकर के सवाल किया कि बेटा हमने आपको पहचाना नहीं, किसके यहाँ से आए हो।
हम्म।
मैंने बोला अंकल मत पूछिए, आप बहुत मारेंगे। <laughs> बोले बेटा तुमने हमारी इज्जत बचाई, हम तुमको कैसे मार सकते हैं। तो मैंने बताया अंकल हम तो बस ऐसे ही जो है स्टूडेंट हैं, अच्छा खाने का मन था तो घुस गए, यहाँ देखा कि कोई काम करने वाला नहीं है तो काम करना शुरू कर दिया।
हम्म।
उन्होंने कहा बेटा अगर तुम्हारे जैसे लोग रहेंगे तो कोई मना क्यों करेगा।
हम्म, वंडरफुल, दैट्स ग्रेट.
तो वो एक एक्सपीरियंस था जिसने मुझे लीडरशिप भी सिखाई, जिसने मुझे ग्रेटिट्यूड भी सिखाया, जिसने मुझे बहुत सारी बातें सिखाई थी, और वो फनी भी था सर मेरे लिए।
Hmm. <laughs> That's great, wonderful sir. इसमें मैसेज भी है और फन भी है, दोनों चीज़ें हैं। इसमें हैप्पीनेस भी है और सक्सेस भी है, दोनों चीज़ें हैं सर। वंडरफुल, आपने समय निकाला सर, हम आपके बहुत आभारी हैं। और जिस प्रकार आप लोगों में खुशियाँ और सफलता बांट रहे हैं सर, इसी प्रकार से बांटते रहिए, अपना प्यार बनाए रखिए। एक बार फिर हम अपने व्यूअर्स की तरफ से आपके बहुत आभारी हैं। Thank you so much sir, thank you so much, thank you.
Thank you sir, thank you very much.
सो, ये थे AP Dubey, इंदौर मध्य प्रदेश से। Success & Happiness बहुत खूबसूरत चैनल, बहुत जल्दी बुक आने वाली है, वो भी आपको मार्केट में अवेलेबल होगी। हम लोग भी डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डालेंगे। तो इसी प्रकार सीखते रहिए और ज़िंदगी में खुशियाँ और सफलताएं पाते रहिए। अगले मंगलवार रात्रि 8 बजे फिर हम एक नई शख्सियत से मिलने वाले हैं। आप किन लोगों से मिलना चाहते हैं उनके नाम आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। हमारी website chat with surender vats dot com पे जा सकते हैं, हमारी ऐप पे जा सकते हैं और वहाँ पे आपको एक फॉर्म मिलेगा, वो भर के आप जिन लोगों से मुलाकात करना चाहते हैं, जिनको लाना चाहते हैं, उसकी डिटेल आप लिख सकते हैं। आपके प्यार और सम्मान के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिएगा।